निकी तंबोली ने दोस्तों कर दी है एक बड़ी बात और ये बात करी है उसने लाइफ पुटेश में अब ऐसे में क्या वो बोलती है दोस्तों मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ आगया है होसें दोस्ता हुलभोज और स्वागत है आपका फीफा फूज में बिग बॉस बोले तो फीफा फूज चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करके आगे बड़ी और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए बात करते हैं दोस्तों निकी तंबोली के बारे में और विखाल सुप्ता के बारे में हम सब जानते हैं दोस्तों कि निकी तंबोली जो है वो बिग बॉस के घर में एक अरियल घोडी है राइट वो अपनी मनमर्जिकी करती है वो स्टार्टिंग में लोगों को बहुत साथ बेज़द भी करती थी लेकिन बाद में धीरे-धीरे जब वो वापस आएं उनको पता चला बहार तो वो बदल कराएं पलट कराएं अब निकीत अमोली की दोस्तों एक बात जो है वो दर्शकों को बिल्कुल पसंद नहीं आये थी वो थी कि वो जिस तरीके से लोगों को डिस इसको सिंगल आउट किया है मैंने तो कुछ भी नहीं किया है और मैं तो हसी मजाग करते ही रहती हूं और मेरा तो ऐसा है नीराखी के साथ कुछ भी मैं तो उसके साथ टोटली यह लव एट रिलेशनशिप शेयर कर रहे हूं इस पर विकास गुपतर यह भी समझाते है निक चेंज नहीं होगी और यह यह यहां पर विक बोस गटर जो है यह रहे है कि समझ में नहीं आता लोगों को अगर प्रप्रबलम है तो वो लोग चेंज हों तो इस तरीके से निक्की तंबोली ने दोस्तों दे दिया है करारा जवाब अब देखते हैं कि विकास गुपता की बातों को कितना ज़ादा सीरियस्ली लेती हैं या फिर नहीं लेती हैं वैसे आपको क्या है कहना इस बात को लेकर कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं बने रहें चैनल के साथ देखते रहें फीफा फूल्स क्योंकि बिग बॉस बोले तो फीफा फूल्स चलता हूं मैं झाल